चलिए तो एक बार फिर से स्वागत है R S Agarwal third writer के कंप्लीट सॉल्यूशन में, और हम कर रहे हैं अभी परसेंटेज, और आज हम शुरुआत करेंगे क्वेश्चन नंबर 91 से। बहुत ही बेहतरीन तरीके से, उम्मीद है कि अभी तक आप लोगों ने अच्छे ढंग से परसेंटेज को कवर किया है, आगे भी यही परफॉर्मेंस रहेगा और एक एक क्वेश्चन का हम सॉल्यूशन देने वाले हैं। और बुक के सॉल्यूशन में और हमारे सॉल्यूशन में काफ़ी अंतर दिखेगा। बुक का जो सॉल्यूशन है वो काफ़ी लंबा मेथड से किया जा रहा, जा रहा है और हम आपको कोशिश करते हैं कि जितना आसान से आसान तरीका हो सके, ठीक है। तो R S Agarwal third writer question number 91 percentage. सवाल कह रहे हैं एक कस्बे, कस्बा मतलब जैसे कोई गांव या कोई छोटा सा घनी आबादी का कोई छोटा सा शहर हो गया, एक कस्बे की जनसंख्या में 4% वार्षिक दर से वृद्धि होती है। कितना वृद्धि हो रहा है भाई? 4% वार्षिक दर से। परंतु कस्बा छोड़कर शहर जाने वालों के कारण आ, इसमें one by two, one by two percent मतलब आधा परसेंट, हाफ परसेंट वार्षिक दर से कमी भी होती है। सोचो भाई 4% वृद्धि हो रहा है और आधा परसेंट कम रहा है, मतलब 4% लोग आ रहे हैं और आधा परसेंट लोग जा रहे हैं। तो सिंपल सी बात है कि सर वृद्धि मेन रूप से अगर पॉइंट में बोले तो मेन रूप से ऐसे लिखिए कि 4% आ रहे हैं और आधा परसेंट जा रहे हैं, तो एक्चुअल में वृद्धि हुआ कितना? कहेंगे सर 3.5% का। एकदम सिंपल सा लॉजिक है भाई, 4 रुपया कमा के आप 50 रुपया खर्च कर, 50 पैसा खर्च कर दे रहे हैं, 4 रुपया कमा के 50 पैसा आप गवा रहे हैं, तो मेन कमाई आपका 3.5 रुपया ही हुआ ना। हम्म, तो वही सवाल है कि एक कस्बे की जनसंख्या में 4% वार्षिक दर से वृद्धि होती है, परंतु कस्बा छोड़कर शहर जाने वालों के कारण आधा प्रतिशत वार्षिक दर से कमी होती है। 3 वर्ष बाद जनसंख्या कितना प्रतिशत होगी? तो मानकर चलिए कि कस्बे की जनसंख्या 100 थी, कह रहे 3 वर्ष बाद कस्बे की जनसंख्या में कितने परसेंट की वृद्धि होगी? तो यहां पर 100 बटे, अब देखो भाई बढ़ा कितना, मात्र 3.5% बढ़ा, ठीक है। बढ़ा तो 4 था लेकिन आधा परसेंट लोग जो है वो लौट कर मतलब घट कर चले गए, तो मेन तो 3.5% ना। तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, एक सौ ऐसे लिख दो, एक सौ तीन दशमलव पाँच जीरो बटे सौ प्रतिशत, फिर प्रतिशत हटाएंगे तो बटा में 100 आएगा, एक सौ तीन दशमलव पाँच जीरो बटे सौ, यहाँ लगा दीजिए प्रतिशत, फिर गुना करिएगा तो एक सौ तीन दशमलव पाँच जीरो बटे सौ और यहाँ लगा दीजिए प्रतिशत। बात समझ में आया? यहाँ तक देख लीजिए कि ये बेहतर कॉन्सेप्ट है। नहीं तो फिर आप ऐसे भी कर सकते थे कि समझो इस चीज को कि 3.5% की वृद्धि यानी सात बटे दो, और सात बटे दो यानी सौ प्लस सात बटे दो जब लिखेंगे तो दो सौ गुने सौ गुने दो, दो सौ प्लस सात, यानी आपका हो जाएगा दो सौ सात बटे दो सौ। तो आप ऐसे भी कर सकते थे कि एक सौ तीन दस कस्बे की जनसंख्या सौ थी और देखो साढ़े तीन बढ़ने का मतलब हुआ सात बटे दो, सात बटे दो में सौ में हमने सात बटे दो जोड़ा, ठीक है, तो ये हो गया दो गुने सौ दो सौ प्लस सात बटे दो, सॉरी प्रतिशत हटेगा ना तो बटा में सौ आएगा, यानी दो सौ सात बटे दो सौ। ये दो सौ कैसे हुआ समझ रहे हैं, प्रतिशत है ना ऊपर लगा हुआ, प्रतिशत हटाएंगे तो बटा में सौ आएगा, यानी आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं दो सौ सात बटे दो सौ, क्योंकि तीन वर्ष बाद बोल रहा है तो फिर से दो सौ सात बटे दो सौ, और फिर क्योंकि तीन वर्ष बाद बोल रहा है ना तो दो सौ सात बटे दो। ये तरीका है प्रोसेस को डील करने का। जब आप इसको सॉल्व करिएगा तो आएगा एक सौ दस दशमलव आठ सात प्रतिशत, ठीक है। इतना कर लीजिएगा, अब इतना टाइम तो है नहीं कि एक एक चीज सॉल्व करे आपके लिए, ठीक है, क्योंकि हमें तो बस एक स्ट्रक्चर तैयार करके देना है, आपको एक ढांचा देना है ताकि एक भी क्वेश्चन छूटे नहीं। तो सॉल्व करिएगा ना, जोड़ घटाव गुना भाग गुना है, गुना करिएगा काटिएगा तो एक सौ सात दशमलव एक सौ दस दशमलव आठ सात आया। तो कहेंगे सर कस्बे की जनसंख्या प्रारंभ में एक सौ दस थी और तीन साल बाद एक सौ दस दशमलव आठ सात हो गया, तो वृद्धि हुआ एक सौ दस दशमलव आठ सात में आप घटा दीजिए सौ, ठीक है, तो घट के आएगा ten point eight seven percent, यानी कस्बे की जनसंख्या में कितने की वृद्धि हुई, दस दशमलव आठ सात, डी नंबर ऑप्शन। तो ये तरीका है, ये प्रोसेस है, ठीक है ना। कोशिश करेंगे कि एक बेहतर कॉन्सेप्ट दें, बहुत मजा आए आपको, और कोई भी एग्जाम हो यहाँ से आपको पूरी पूरी सफलता मिले, ठीक है। और ये बड़ा बेहतरीन क्वेश्चन था आपके लिए। एक और सवाल क्लियर है ना, सात परसेंट वृद्धि, देखो हम इसको फिर से समझा देते हैं। सौ परसेंट में साढ़े तीन परसेंट यानी सात बटे दो परसेंट की वृद्धि, तो सौ प्लस सात बटे दो करेंगे तो दो गुने सौ दो सौ प्लस सात बटे दो, अब प्रतिशत हटाएंगे तो बटा में सौ, यानी आपका आएगा दो सौ सात बटे दो सौ। यही चीज बस क्लियर करना था कि कैसे आया दो सौ सात। अब ये तीन वर्ष बाद बोल रहा है तो तीन बार गुना करेंगे, अगर चार वर्ष बाद बोलता तो चार बार गुना करेंगे। फिर से एक सवाल, एक कस्बे की जनसंख्या पांच प्रतिशत दर से बढ़ती है, वर्तमान जनसंख्या तेरह नवासी पंद्रह है, तो तीन वर्ष पूर्व। एक बात देखो, मैंने आपको एक प्रोसेस बताया था जनसंख्या संबंधित प्रश्न, यस या नो। मैंने बोला था कि अगर पांच परसेंट बढ़ रहा है तो तीन वर्ष बाद होगा एक सौ पांच बटे सौ, एक सौ पांच बटे सौ, एक सौ पांच बटे सौ। लेकिन अगर तीन वर्ष पहले बोल दे तो सौ ऊपर चल जाएगा और एक एक सौ पांच नीचे आ जाएगा। मैंने बताया था यस या नो में जवाब दीजिए, कहेंगे सर बताए होंगे याद नहीं है। कह रहे वर्तमान जनसंख्या है तेरह नवासी पंद्रह, अगर देखो क्या हो रहा है, कस्बे की जनसंख्या में पांच प्रतिशत दर से वृद्धि हो रही है, तो पांच प्रतिशत दर से वृद्धि हो रही है। अगर आपसे बोलता तीन वर्ष बाद, point to be noted my dear student, अगर आपसे बोलता तीन वर्ष बाद जनसंख्या, तो हम लिखते एक सौ पांच बटे सौ, गुने एक सौ पाँच बटे सौ और गुने एक सौ पाँच बटे सौ। वो अलग बात है कि इक्कीस बटे बीस, इक्कीस बटे बीस, इक्कीस बटे बीस आता है, लेकिन ये कब का my dear student, ये तीन वर्ष बाद का, ये प्रश्न में नहीं पूछ रहा है, आपसे पूछ रहा है तीन वर्ष पूर्व कस्बे की जनसंख्या क्या होती। तो याद रखिएगा, अगर यही क्वेश्चन रहता और तीन वर्ष बाद बोलता तो ऐसे करते, लेकिन पूछा तीन वर्ष पहले तो तेरह, नवासी, पंद्रह, और तीन वर्ष पूर्व बोले तो बाद का उल्टा होता है पूर्व, यानी सौ को ऊपर कर दीजिए, एक सौ पांच को नीचे, सौ को ऊपर कर दीजिए, एक सौ पांच को नीचे, सौ को ऊपर कर दीजिए और एक सौ पांच को नीचे। अगर आप इसको अच्छे ढंग से सॉल्व करेंगे, ठीक है, तो आपके प्रश्न का उत्तर आएगा एक लाख बीस हजार, ठीक है, जो आपके डी नंबर ऑप्शन में। तो बिल्कुल कह दीजिए कि सर सीख पा रहे हैं, हालांकि हम ऊपर वाले से कोई मतलब नहीं रखेंगे क्योंकि ऊपर वाला तो हमें पूछ ही नहीं रहा है, तो जो चीज पूछ नहीं रहा है तो फिर इससे क्या मतलब है, तो हम तीन वर्ष बाद वाला मिटा देते हैं, हम लिखेंगे भाई तीन वर्ष पूर्व, और ये आपका करेक्ट उत्तर है जो डी नंबर ऑप्शन में विराजमान है, ठीक है। थोड़ा कैलकुलेशन हम जानबूझ के नहीं करें ताकि कम समय में ज्यादा से ज्यादा प्रश्नों को डील कर पाए, ठीक है ना। अब एक एक चीज बच्चों की तरह काटेंगे जोड़ेंगे काटेंगे जोड़ेंगे तो पता चला कि आ, ये बुक सॉल्यूशन ही लगभग दस सेशन में चला गया परसेंटेज, ठीक है, दस से बारह क्लास। आ, हम चाह रहे कि सात से आठ क्लास में कंप्लीट कर दें हम, वो भी अच्छे ढंग से। बढ़े आगे चल। कह रहे पिछले वर्ष एक गांव की जनसंख्या पांच हजार थी, एक वर्ष में पुरुषों की जनसंख्या तथा स्त्रियों की जनसंख्या में क्रमशः दस और पंद्रह परसेंट। देखो जी, पुरुष की जनसंख्या में दस परसेंट की वृद्धि हुई और स्त्री की जनसंख्या में पंद्रह परसेंट की वृद्धि, और कह रहा है कि इस कारण से अब पूरी जनसंख्या छप्पन सौ हो गई। यानी मान लो कि एक गांव की जनसंख्या पांच हजार थी पुरुष महिला मिलाकर, और वो अब हो गई भाई छप्पन सौ। वो अलग बात है कि अलग अलग दिया हुआ है कि पुरुषों की पुरुषों तथा स्त्रियों की जनसंख्या में दस और पंद्रह, यानी पुरुषों की जनसंख्या में दस प्रतिशत की वृद्धि और स्त्रियों की जनसंख्या में पंद्रह परसेंट की वृद्धि, हमने यहाँ मेंशन भी कर दिया है। तो हम पहले ये देख लेते कि पूरी जनसंख्या में कितनी बड़ी वृद्धि हुई। तो पांच हजार वाला पचपन छप्पन सौ हो गया, तो सर वृद्धि हुआ छह सौ का। क्यों निकाल रहे पता है? एलिगेशन मेथड लगाने के लिए, क्योंकि एलिगेशन मेथड में एक लेफ्ट राइट और सेंटर चाहिए। प्रतिशत वृद्धि बराबर वृद्धि गुने सौ, और एक बात याद रखिए, वृद्धि हमेशा छोटे में की जाती है, बड़े में कमी होती है। तो बड़ा छोटा है पांच हजार और छप्पन सौ में पांच हजार छोटा है, तीन जीरो एक दो एक दो तीन जीरो, फिर हम काटेंगे बारह बार में, यानी पूरी जनसंख्या में बारह प्रतिशत की वृद्धि। अब देखिए एलिगेशन मेथड अपनाएंगे कि भाई पुरुषों की जनसंख्या में दस प्रतिशत की वृद्धि, स्त्रियों की जनसंख्या में पंद्रह प्रतिशत की वृद्धि और पूरी जनसंख्या में बारह प्रतिशत की वृद्धि, तो हम लगा देंगे एलिगेशन मेथड कुछ इस तरह से, ठीक है। तो पंद्रह में से बारह गया तीन, और दस में से बारह घटे ना घटे, बारह में से दस गया दो, यानी तीन अनुपात दो। अब देखिए भाई, कहेंगे सर टोटल जनसंख्या प्रारंभ में पांच था, क्योंकि प्रश्न क्या कह रहा है, गांव में पिछले वर्ष पुरुषों की जनसंख्या, पिछले वर्ष यानी प्रारंभिक जनसंख्या पूछ रहे हैं। कहेंगे सर प्रारंभ में कुल जनसंख्या पांच थी, रेशियो में पुरुषों का तीन था और महिलाओं का दो था, तो रेशियो में पांच था। और आपसे प्रश्न में पूछ रहा है कि पुरुषों की जनसंख्या कितनी थी, तो पुरुषों की जनसंख्या रेशियो में तीन था, क्योंकि पुरुष के नीचे तीन है तो हम तीन से गुना करेंगे, हजार बार में कटेगा, यानी पुरुषों की जनसंख्या तीन हजार थी। मान लीजिए स्त्री पूछता तो तीन का तीन हजार आया तो दो का दो हजार आता। कहिए सर एकदम गणित मक्खन की तरह समझ में आ रहा है, बातें एकदम क्लियर हो रही है, कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ रहा है। 93 क्वेश्चन हम पहुंच चुके हैं, उम्मीद है कि बहुत जल्द हम पहले आ, मतलब परसेंटेज के चैप्टर को कंप्लीटली खत्म कर पाएंगे। ठीक है, आप बस सीखते चलो, समझते चलो, बाकी करते चलेंगे हम लोग। एक गांव की जनसंख्या बीस हजार थी, दो वर्ष बाद यह बढ़कर बाईस हजार पचास हो गई, तो जनसंख्या में किस वार्षिक दर से वृद्धि हुई? देखिए एक ट्रिक मैं बताता हूं आपको ऐसे कि ए बराबर P into one plus R बटे, ठीक है, या फिर ऐसे कि भाई अभी जनसंख्या बीस हजार है, ठीक है, बीस हजार इंटू वन प्लस, मान लीजिए कि आर प्रतिशत की दर से वृद्धि हुई तो आर बटे सौ, और दो वर्ष बाद कितनी हो गई, बाईस जीरो पचास। ये हमारा मेथड है। कुछ लोग तो एक्स करके बनाते हैं, रहने दीजिए, बिल्कुल ऐसे करके समझो। मैं आपको एकदम बिल्कुल कि भाई गांव की जनसंख्या सर जी अभी बीस हजार है, बीस हजार में वन प्लस कितने परसेंट की वृद्धि, वो है ना ए मिश्रधन बराबर मूलधन इंटू वन प्लस आर बटे सौ टू दी पावर टी, यही वाला तरीका हम अपना रहे हैं। वो जो कंपाउंड इंटरेस्ट में हम लगाते हैं ना, मिश्रधन बराबर मूलधन इंटू वन प्लस दर बटे सौ पर पावर समय, बिल्कुल सेम टू सेम ये फॉर्मूला यहाँ पे लग जाएगा। तो भाई गांव की जनसंख्या अभी बीस हजार है, आ, कह रहे हैं कि दो वर्ष बाद यह बाईस हजार पचास हो गई, तो कितने किस दर से वृद्धि, यानी आर का मान चाहिए कि दर क्या है वृद्धि होने का, तो वन प्लस आर बटे सौ, और ये कितने वर्ष में, दो वर्ष में हो जाता है कितना, बाईस जीरो पचास, ठीक है ना। तो अब देखो करना क्या है, बहुत ही सिंपल सा मेथड है। ये बीस हजार गुना में इधर आ जाएगा तो भागा में हो जाएगा, तो ये हो जाएगा सौ प्लस आर बटे सौ, और ये इसका स्क्वायर बराबर बाईस जीरो पचास बटे दो हजार बीस हजार, ठीक है। तो हमको लगता है कि ये किसका वर्गमूल पॉसिबल है, बाईस जीरो पचास, करके देखिए, क्योंकि बीस हजार में किसका वर्गमूल पॉसिबल है, अगर एक जीरो से एक जीरो काट लेते हैं तो दो हजार हो जाएगा, और दो हजार में अगर हम पाँच सौ से काटते हैं तो चार सौ, हाँ एक बार ऐसा करिए ना, सिंगल जीरो से सिंगल जीरो, पाँच से काटिए तो ये चार सौ आएगा, और इसको पाँच से काटिए तो पाँच चक बीस, पाँच चक बीस, पाँच एक कम पाँच, चार, एकदम हो गया भाई। सौ प्लस आर बटे सौ बराबर, जो चीज इधर स्क्वायर है बराबर के उस साइड में लेकर आएंगे तो रूट हो जाएगा। आप देख लीजिए किताब का सॉल्यूशन और हमारा सॉल्यूशन, अंतर आपको दिख जाएगा, ठीक है। तो भाई हो गया, मैं इधर कर देता हूं, ठीक है। आपको यहां क्या दिखा, सौ प्लस आर बटे सौ बराबर चार सौ इकतालीस का वर्गमूल होगा इक्कीस और चार सौ का वर्गमूल होगा बीस, सही बात। बीस पचे सौ काट भी सकते हैं आप, ये भाग में इधर गुना में, सौ प्लस आर बराबर इक्कीस पचे पचोतल से एक सौ पाँच, आर बराबर एक सौ पाँच माइनस सौ, कहेंगे सर रेट ऑफ इंटरेस्ट हमको जो मिला वो पाँच प्रतिशत मिला है कहीं पर, एकदम गणित मक्खन की तरह। याद रखिएगा, जब वृद्धि करके दिया हुआ रहे, प्रारंभिक जनसंख्या रहे और वर्तमान जनसंख्या रहे और आपसे वृद्धि दर या समय पूछे, जरूरी नहीं वृद्धि दर या समय, तो आप यही वाला फॉर्मूला लगाइएगा, मिश्रधन बराबर मूलधन इंटू वन प्लस आर बटे सौ टू दी पावर टी। मिश्रधन, मूलधन वर्तमान जनसंख्या, मिश्रधन बढ़ा हुआ जनसंख्या, दर तो भाई दर और समय तो समय। कहें हाँ जी सर बिल्कुल सीख रहे हैं और किताबी भाषा बिल्कुल भी याद नहीं रख रहे। हमारा रामबाण उपाय देखिए और कितना बारीकी से हमने इसको सॉल्व किया, पहले आप ये देखिए, ठीक है। लग रहा होगा कि हाँ कुछ बेहतर, कुछ अच्छा, कुछ स्पेशल हमने आपको सॉल्व करके दिया है। आई बात समझ में? कहेंगे हाँ जी सर बिल्कुल समझ में आ रहा है। तो अब आपको लग रहा है कि आपका सिलेबस काफी बड़ा, काफी स्पेशल हम बना रहे हैं धीरे धीरे करके, और आपके साथ आपके जितने भी दोस्त हैं, भाई हैं, बहन हैं, जो जुड़ना चाहते हैं, जी हाँ, हमारे एप्लीकेशन के थ्रू, उनको आप सपोर्ट करेंगे कि नहीं राहुल सर से पढ़िए, अच्छा कंटेंट देंगे, बेस्ट कंटेंट देंगे, एग्जाम में आपको पूरी पूरी, जी हाँ, पूरा पूरा सपोर्ट रहेगा हमारा। चाहे आप कोई भी एग्जाम में बैठ जाओ, आप रेलवे में बैठ जाओ, आप एसएससी में बैठ जाओ, आप डिफेंस में बैठ जाओ, आप सीजीएल में बैठ जाओ, भाई आप ग्रुप डी में भी बैठ जाओ, कोई इशू नहीं है। हम सभी एग्जाम के लिए एक जैसा तैयारी करा रहे हैं ताकि आप किसी भी एग्जाम को अच्छे से क्रैक कर सके। एक मशीन का बीस प्रतिशत वार्षिक दर से अवमूल्यन, अवमूल्यन का मतलब होता है मूल्य घटना, अवमूल्यन का मतलब होता है मूल्य घटना। इस मशीन के मूल्य में तीन वर्ष बाद कितने प्रतिशत की कमी है? बहुत ही सिंपल से बात है, ठीक है, नहीं ठीक है। मान लीजिए कि इसका वर्तमान मूल्य जो है ठीक है, इसका वर्तमान मूल्य जो है वो क्या मान लें हम लोग, प्रतिशत। एकदम सरल तरीका, कह रहे हैं एक मशीन का 20% वार्षिक दर से अवमूल्यन हो रहा है। कहेंगे सर अवमूल्यन का मतलब 20% वार्षिक दर से दाम घट रहा है। तो देखिए 3 वर्ष बाद क्या इसकी स्थिति होगी ये हम देख लेते हैं। 3 वर्ष बाद अभी मूल्य 100 है, 20% घटने का मतलब है 80/100, फिर से 80/100 और फिर से 80/100, तीन बार घटा, डबल जीरो से डबल जीरो, डबल जीरो से डबल जीरो और सिंगल जीरो से सिंगल जीरो, अठी अठी चौसठ, चौसठ गुने आठ, चौसठ गुने आठ अब बटे दस। हम चाहे तो काट भी सकते, लेकिन थोड़ा आसान तरीका से, आठ चक बत्तीस के दो हाथ में रहा तीन, आठ चक अड़तालीस, तीन इक्यावन, पाँच सौ बारह बटे दस, यानी अब मूल्य जो हो गया, मूल्य जो अब वर्तमान मूल्य जो हो गया वो इक्यावन दशमलव दो प्रतिशत हो गया। तो भाई मूल्य कितना घटा, ये तो घटकर रेट दिया हुआ है ना, घाटा कितना हमें ये जानना हुआ है, हमें जानना है। तो कहेंगे सर पहले सौ था, अब इक्यावन दशमलव दो हो गया, यानी अड़तालीस दशमलव आठ प्रतिशत की कमी आई। कुछ लोग इक्यावन दशमलव दो भी मार रहे होंगे ट्रिक को, बिल्कुल गलत बात भाई, वो तो घट के रेट आया। जैसे मान लो सौ वाला सामान पचहत्तर में मिला तो कितना कमी हुआ, पचहत्तर थोड़ी कमी हुआ, पच्चीस पचहत्तर में तो हमें मिला, कमी पच्चीस का हुआ ना। तो वही पूछ रहा है कि तीन वर्ष बाद कितने प्रतिशत की कमी आई, ये नहीं पूछ रहा है कि तीन वर्ष बाद उसका मूल्य क्या होगा। अगर पूछता तीन वर्ष बाद मूल्य क्या होगा तो सर इक्यावन पॉइंट टू परसेंट, लेकिन कितने की कमी आई तो सौ में इक्यावन पॉइंट टू घटाएंगे फोर्टी एट पॉइंट एट परसेंट। ये आपका करेक्ट आंसर है, ठीक है। और मैं एकदम बिल्कुल कह दूं कि ये आपका उत्तर नहीं है। कुछ लोग जा रहे होंगे, मन में दिमाग में चल रहा होगा कि चलो यही वाला मार देते, कुछ नहीं तो कुछ सही, something is better than nothing, but this is not possible, ठीक है। Come to the point and let's crack, okay. बढ़े आगे, ready for the next question. यहां तक क्लियर है? क्लियरिटी आपको मिलना चाहिए, आगे चल के कोई इशू नहीं आए, इसलिए एक एक पॉइंट को बारीकी से समझिए, ठीक है, और अपने लक्ष्य को बिल्कुल बड़ा कीजिए। हम समझ रहे हैं आप लोग क्या कह रहे, कहना चाह रहे हैं, आप समझ रहे हैं? चलो भाई एक और सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर। एक मशीन तीन वर्ष पूर्व खरीदी गई, बहुत अच्छी बात है, इसका दस प्रतिशत वार्षिक दर से अब मूल्य, वही दाम घट रहा है, इसका वर्तमान मूल्य आठ हजार सात सौ अड़तालीस रुपया है, तो कितने मूल्य में खरीदी? देखो जी, इसका वर्तमान मूल्य खरीद में कितना है, वर्तमान में इसका मूल्य है एट सेवन फोर एट, ये वर्तमान मूल्य। और ये खरीदा कब गया था सर? खरीदा गया था तीन वर्ष पूर्व। और इसके साथ स्थिति क्या हो रहा है, इसका मूल्य क्या हो रहा है, दस प्रतिशत वार्षिक दर से अवमूल्यन, यानी इसका जो हो रहा है वो हो रहा है अवमूल्यन। अवमूल्यन का मतलब, ठीक है, अवमूल्यन हो रहा है टेन परसेंट का। टेन परसेंट का अवमूल्यन मतलब इसके मूल्य में कमी आ रही है। देखो भाई, आपसे प्रश्न क्या पूछा, कह रहा है कि यह कितने में खरीदी गई थी, मतलब प्रारंभिक मूल्य पूछ रहा है। और कब खरीदा गया था, तीन वर्ष पूर्व। याद करिए, अगर सतासी अड़तालीस की कोई वस्तु है और दस परसेंट का दाम घट रहा है तो तीन वर्ष बाद बोलता तो नब्बे बटे सौ, नब्बे बटे सौ, नब्बे बटे सर नब्बे क्यों? क्योंकि दाम घट रहा है ना टेन परसेंट, लेकिन पूछ रहा है तीन वर्ष पहले, तो वो महंगा में खरीदा गया होगा ना। और हमने बोला था कि बाद का अपोजिट होता है पहले वाला, तो अगर तीन वर्ष बाद बोलता, come to the point my dear student, अगर तीन वर्ष बाद बोलता आफ्टर थ्री इयर्स, तो हम ये ninety by hundred, ninety by hundred, ninety by hundred. लेकिन आपसे प्रश्न पूछा कि तीन वर्ष पूर्व, मतलब ये सीधे पूछा कि भाई कितने में खरीदी गई थी और खरीदा कब गया था, तीन वर्ष पूर्व ना, यानी आपको चाहिए थ्री इयर्स एगो, ठीक है, थ्री इयर्स एगो, तीन वर्ष पूर्व इसकी, इसका क्या प्राइस था, तो एट सेवन फोर एट इंटू, अगर तीन वर्ष बाद बोलता तो नब्बे बटे सौ, नब्बे बटे सौ, नब्बे बटे सौ, लेकिन तीन वर्ष पहले बोल रहा है तो आप लिखिएगा सौ बटे नब्बे गुने सौ बटे नब्बे गुने सौ बटे नब्बे। ये कब का निकलेगा, तीन वर्ष पहले का। आप इसको कैलकुलेट करिए और आपके प्रश्न का उत्तर आएगा आ, मशीन का अविष्ट मूल्य, जी आपके प्रश्न का उत्तर आएगा बारह हजार रुपया। ये आपका काम है। देखिए अब मैं बच्चों की तरह जोड़ घटाव सिखाऊंगा, कट कि कैसे जीरो जीरो काटना है, कैसे नौ से काटना है, कैसे तीन, तो ये सही चीज नहीं रहेगा। नहीं, हमारा काम है बस पथ प्रदर्शित करना, लक्ष्य को दर्शाना, बाकी जोड़ घटाव गुना भाग वो आपकी जिम्मेदारी है और आप अपनी जिम्मेदारी से बिल्कुल मत भागो, अपना जिम्मेदारी अच्छे ढंग से निभाते चलिए, करते चलिए। तो फाइनली इस प्रश्न को हमने कितने में देखा, सर बारह है। अब देखो मैं एक ट्रिक भी बताता हूँ कि मान लीजिए तीन वर्ष पूर्व कितने में खरीदा गया था, बारह हजार में, और इसका प्राइस कितना कट रहा है, दस, दस, दस परसेंट के हिसाब से कट रहा है ना, नब्बे बटे सौ, नब्बे बटे सौ, नब्बे बटे सौ। आप कैलकुलेट करके देख लो, मैं दावे के साथ कहता हूं कि इतना सॉल्व करने के बाद आपको इसका प्राइस मिलेगा four seven four, four seven four eight जो है। ये करके देखना, मैं अपना खुद का एक्सपीरियंस दे रहा हूं आपको, और ये बिल्कुल आप कहोगे। एक बात मैं कह देता हूं, ये जो सेशन हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं स्पेशल क्लास के रूप में, आप इसको करने के बाद अपने अंदर एक नई ऊर्जा का संचार बिल्कुल भरेंगे। और हर एक बैचेज में बच्चों की डिमांड थी कि सर कुछ और, सर कुछ और। अब सर ने इतना कुछ देना शुरू कर दिया है ना कि आपके आस पड़ोस में जितने भी बच्चे हैं सबको पकड़ पकड़ के लाइए कि भाई कहाँ पढ़े, क्यों दस हजार, पंद्रह हजार, बीस हजार खर्च करें जब सब कुछ यहाँ पे मिल रहा है। जिस तैयारी के लिए आप हर महीने पेमेंट करते हो उतने में आप एक साल पढ़ोगे, मतलब ऑफलाइन का एक महीने का खर्चा और हमारे एप्लीकेशन के ऊपर एक वर्ष का खर्चा दोनों सेम पड़ेगा। मतलब ऑफलाइन में अगर आप कहीं हजार रुपया पेड करते हो, हजार रुपया का अगर आप यहाँ सब्सक्रिप्शन लोगे ना तो पूरे एक साल पढ़ोगे। तो ये सारी सुविधाएं हमारे एप्लीकेशन पे आपको दी जा रही है और जिसका आप भरपूर आनंद उठा रहे हैं। नहीं तो आप करके देखना, आपके प्रश्न का उत्तर ये हो गया भाई बारह हजार। चलो आगे बढ़ते हैं। एक व्यक्ति एक लाख रुपया लगाकर एक कारखाना चालू किया, पहले वर्ष के अंत में पांच प्रतिशत की हानि, दूसरे वर्ष के अंत में दस प्रतिशत का लाभ और तीसरे वर्ष के अंत में बारह प्रतिशत का लाभ। तीन वर्ष बाद कुल कितना लाभ हुआ? देखिए तीन वर्ष बाद, तीन वर्ष बाद देखिए इसके साथ क्या क्या हुआ। पहले एक लाख लगाया, एक दो तीन चार पांच, गुना का साइन लगाइए। पहले वर्ष के अंत में पांच परसेंट की हानि यानी पंचानवे बटे सौ, दूसरे वर्ष के अंत में दस परसेंट का लाभ यानी एक सौ दस बटे सौ और तीसरे वर्ष के अंत में बारह प्रतिशत का लाभ यानी एक सौ बारह बटे सौ। जब इतना हम कैलकुलेट करेंगे, ठीक है, जब हम इतना कैलकुलेट करेंगे तो इसका उत्तर आ जाएगा ग्यारह सत्तर चालीस। आप कैलकुलेट करके देखना, ग्यारह सत्तर चालीस। तो भाई आपने लगाया कितना था एक लाख और आपको मिला कितना एक लाख सत्रह हजार चालीस रुपया। तो आपको कितने का लाभ हुआ? लाभ बराबर विक्रय मूल्य, मतलब जो आपका एक्चुअल अमाउंट है एक लाख सत्रह हजार चालीस में आप एक लाख को घटा दीजिए। तो अगर आप इतना घटाइएगा तो सत्रह हजार चालीस रुपया लाभ प्राप्त करिएगा। और मैं बिल्कुल बेसिक कॉन्सेप्ट दे रहा हूं आपको, ठीक है, और शॉर्टकट में थोड़ा भाग रहा हूं, इसलिए शॉर्टकट में भाग रहा हूं क्योंकि ये जोड़ घटाव गुना भाग का काम आपका है। आप उस लेवल तक पहुंच चुके हैं कि आपको ये सारी चीजें ना सिखाई जाए तो बेटर है। अब इन सब में अगर हम पढ़ जाएं तो मैंने बोला ना, जो सेशन सात से आठ क्लास में पॉसिबल है वो पंद्रह क्लास में होगा, क्योंकि जोड़ घटाव करते करते ही टाइम पास हो जाएगा। तो ये सारी चीजें, ठीक है, मैं आपको मैं आपको सिर्फ एक प्लेटफॉर्म तैयार कर रहा हूँ, एक ढांचा बना रहा हूँ, तरीका कि प्रश्न बनेगा कैसे बनाना, एक एक चीज जोड़ घटाव वो आपकी जिम्मेदारी है। एक देश की वर्तमान जनसंख्या दस करोड़, अनुमान लगाया गया कि तीन वर्ष बाद यह जनसंख्या तेरह दशमलव तीन एक करोड़ हो जाती है।
वृद्धि की वार्षिक दर। याद करिए कि वर्तमान जनसंख्या दिया रहे, बढ़ा हुआ जनसंख्या दिया रहे, और या तो समय पूछे या तो दर पूछे। हमने बताया था ना कि ऐसे लिखिए कि सर जी वर्तमान जनसंख्या एकदम वही मिसधन बराबर मूलधन इंटू वन प्लस दर बटे सौ पर पावर टी। हालांकि वो फॉर्मूला यहाँ बोलना नहीं है, पर अपने मन मन में ही इस तरह का फॉर्मूला लगाना है कि सर दस लाख दस करोड़ जनसंख्या थी। देखो ना क्या अद्भुत तरीका, बुक को भी उठाकर चेक कर लेना कि वहां क्या और हम क्या बता रहे हैं। वर्तमान जनसंख्या दस करोड़, वन प्लस दर तो पूछ ही रहा है आर बटे सौ, कितने वर्षों के बाद, तीन वर्ष के बाद जनसंख्या हो गया तेरह दशमलव तीन एक करोड़। ये गुना में इधर आ जाएगा भाग में, और ये सौ एकम सौ प्लस आर भिन्न का जोड़ घटाव आता है ना, बटे सौ, और इस पर पावर तीन करेंगे बराबर तेरह दशमलव तीन एक, और ये गुना में इधर आ जाएगा तो भाग में, और ये पॉइंट हटाएंगे तो दो गो जीरो हो जाएगा भाई। ठीक है, अब देखिए करना क्या है, सौ प्लस आर बटे सौ और इसका क्यू करिएगा। देखिए जो चीज इधर क्यूब क्यू में है इसको क्यूब रूट कर सकते हैं, तेरह सौ इकतीस बटे हजार। एकदम सिंपल सा प्रोसेस है माय डियर स्टूडेंट। ठीक है, मैं इधर कर देता हूं आपको कि भाई करना क्या है। यहाँ देखिए सौ प्लस आर बटे सौ, जो चीज इधर क्यूब में है इधर आएगा तो क्यूब रूट, स्क्वायर है तो रूट में हो जाएगा, ये आपको ही पता है। तेरह सौ इकतीस का घनमूल निकालेंगे क्योंकि आगे तीन लगा हुआ है ना, तो ये तीन जो है वो थर्ड रूट ऑफ तेरह सौ इकतीस है। ठीक है, तो तेरह सौ इकतीस का घनमूल होता है ग्यारह, क्योंकि ग्यारह को तीन बार गुना करिएगा तो तेरह सौ इकतीस आएगा, और एक हजार का घनमूल होगा दस। ठीक है, तो ये ग्यारह बटे दस हो गया क्योंकि तेरह सौ इकतीस का घनमूल है ना ये ऐसे। ठीक है, तो ये सिंगल जीरो से सिंगल जीरो नीचे नीचे कट गया, सौ प्लस आर बराबर ग्यारह दहे के एक सौ दस, then R is equal to one one zero minus hundred, then rate of interest जो मिला वो शहर की जनसंख्या की वार्षिक वृद्धि दर दस प्रतिशत थी। कैसा लगा एक बार सब लोग बताइएगा और कॉपी में नोट करिए।
हेलो, हाँ यहाँ तक क्लियर है, समझ में आ रहा है कॉन्सेप्ट एकदम एक एक चीज बारीकी से आप सीख पा रहे हैं? यस या नो में जवाब दीजिए सब लोग, कह दीजिए सर यहाँ तक तो ठीक है, कोई इशू नहीं हुआ अभी तक, आगे भी कोई इशू नहीं होगा। ये जनसंख्या से रिलेटेड कुछ प्रश्न थे जो I think clear हो चुका है लगभग। अब ये टॉपिक खत्म होने वाला है थोड़ा बहुत। कह रहे अब जन्म दर बत्तीस प्रति हजार है, मतलब जन्म मतलब जन्मते कितने लोग हैं हजार में, जन्म दर जो है वो बत्तीस प्रति हजार है। और संगत मृत्यु दर, मृत्यु कितने लोगों की हो जाती है बाई क्वेश्चन, ग्यारह लोगों की दर। तो कह रहा है शुद्ध जनसंख्या विकास, तो आप ही बताइए कितना लोग विकास करेगा भाई? हाँ? सिंपल सोच कर देखिए, बत्तीस लोग जन्म लेते हैं, ग्यारह की मृत्यु हो जाती है, तो विकास कितना हुआ प्रति हजार है, मतलब हजार में बाईस लोग, ठीक है। अब जन्म दर बत्तीस प्रति हजार और संगत मृत्यु दर ग्यारह प्रति हजार है, शुद्ध जनसंख्या विकास दर क्या हो गई? तो पहले हमने निकाला सर विकास हो गया बाईस, विकास दर कितने प्रतिशत है? कहेंगे सर विकास जो है वो बाईस है, कितने में? देखिए ना, जन्म दर बत्तीस प्रति हजार, मृत्यु दर ग्यारह प्रति हजार, और तो विकास दर भी बाईस, बाईस प्रति प्रति हजार। तो कहेंगे सर बाईस लोग विकास करते हैं कितने में? एक हजार लोगों में, और आप कह रहे हैं कि प्रतिशत में कितने लोग विकास करेंगे, तो हम ठीक है विकास विकास प्रति हजार के दर से हम निकालेंगे, तो कहेंगे सर विकास कितने लोग करेंगे, तो हम सौ प्रतिशत से गुना किए, डबल जीरो से डबल जीरो, तो बाईस बटे दस यानी दो दशमलव दो, क्योंकि बाईस परसेंट लोग हजार में, बाईस लोग हजार में, तो सौ में, क्योंकि प्रतिशत सौ माना जाता है ना, तो कहेंगे टू पॉइंट टू परसेंट विकास दर होगा। आई बात समझ में? कहेंगे हाँ जी सर बिल्कुल आया। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सौ नंबर सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर, एक और बेहतरीन सवाल। कह रहे सात बहत्तर हजार नौ सौ मूल्य की भूमि पर तेरह लाख एक लाख तैंतीस हजार एक सौ का भवन बनाया गया। यदि भूमि के मूल्य में दस प्रतिशत वार्षिक दर से वृद्धि हो तथा भवन के मूल्य में दस प्रतिशत वार्षिक मूल्य से अवमूल्य यानी कमी हो, तो कितने वर्ष बाद दोनों के मूल्य बराबर होंगे? ये थोड़ा सा लंबा क्वेश्चन जाएगा ये, ठीक है ना। एक सेकंड मैं देख लेता हूँ, वैसे तो बन जाना चाहिए, चलिए कोई बात नहीं। हम्म ट्राई करके देखते हैं। मान लीजिए कि भवन का मूल्य दिया हुआ है सेवन टू नाइन पर दो गो जीरो, और भवन के सॉरी भूमि भूमि का मूल्य दिया हुआ है बहत्तर हजार नौ सौ, और भूमि के मूल्य में दस प्रतिशत दर से वृद्धि हो रहा है तो एक सौ दस बटे सौ कितने वर्षों के लिए, या न वर्षों के लिए। और मान लीजिए कि भवन का रेट है एक लाख तैतीस हजार एक सौ और इसमें भवन वाले में दस प्रतिशत की दर से कमी हो रहा है, तो दस प्रतिशत की कमी होने का मतलब है नब्बे बटे सौ, कितने वर्षों के लिए, यन वर्षों के लिए, ठीक है। और कह रहे हैं कितने वर्षों के बाद ये दोनों का मूल्य आपस में बराबर होगा, तो कहेंगे सर यन बहत्तर हजार नौ सौ में दस प्रतिशत की वृद्धि हो रही है तो एक सौ दस बटे सौ, और भूमि भवन जो एक लाख तैंतीस हजार एक सौ है इसके मूल्य में दस प्रतिशत की कमी हो रही है तो नब्बे बटे सौ। और ये दोनों कितने वर्ष के बाद इन दोनों का प्राइस आपस में बराबर होगा, तो हमें एक एक जीरो से यहाँ काट देना चाहिए, यहाँ भी एक एक जीरो से, और ये एक जीरो से ये भी कट जाएगा, ये एक जीरो से ये, सॉरी एक जीरो से ये भी कट जाएगा। बात समझ में आया? कहेंगे हाँ सर यहाँ तक तो बिल्कुल क्लियर है, ठीक है, ये एक जीरो से ये भी कट जाएगा। तो ऐसे कंडीशन में <clears throat> हाँ यहाँ तक तो क्लियर है। क्वेश्चन नंबर कितना है, हंड्रेड। ओके बिल्कुल बिल्कुल, थोड़ा सा समय दीजिएगा तो ये हो जाएगा। हम्म इसको ऐसे कर लेते हैं ना कि आ, इसके ऊपर भी यन है, इसके ऊपर भी यन है, थोड़ा सा हमें दीजिएगा समय। ये दस कट गया, नौ कट गया। हम्म तो आप ऐसा कर लीजिए कि इस नौ को इधर ले आइए, ऐसे कर दे ग्यारह बटे नौ टू the power N. क्यों? क्योंकि भाई इधर ग्यारह बचा था, इधर नौ बचा था, तो इसको पकड़ के इधर ले आए तो ग्यारह बटे नौ, क्योंकि ये ऊपर था, इधर आएगा तो नीचे होगा, और दोनों पर पावर यन था तो और अच्छी बात है भाई, दोनों एक ही बिरादरी के थे। अब देखिएगा इधर है तेरह सौ इकतीस पर एगो जीरो, ठीक है, और यहाँ है सेवन टू नाइन जीरो, और इसके ऊपर भी एगो जीरो है तो इसके ऊपर भी एगो जीरो है। तो आप क्या कर लीजिए ना कि भाई देखो सिंपल सा फंडा है, ग्यारह बटे नौ टू दी पावर एन बराबर तेरह सौ इकतीस को हम लिख सकते हैं ग्यारह बटे नौ टू दी पावर थ्री. देखिए ना एकदम तेरह सौ इकतीस को ग्यारह का क्यू लिख सकते हैं, सात सौ उनतीस को नौ का क्यू, नौ नमा इक्यासी, इक्यासी गुने नौ सात सौ उनतीस, यानी ग्यारह बटे नौ। कहेंगे सर घातांक करनी आपने हमसे कभी पढ़ा होगा कि जब आधार बराबर है तो घात भी बराबर, तो इधर भी ग्यारह बटे नौ, इधर भी ग्यारह बटे नौ, तो एन की एन की वैल्यू कहेंगे सर ये पॉसिबल तब हो सकता है जब तीन वर्ष बाद की स्थिति होगी, यानी तीन वर्ष बाद दोनों का मूल्य आपस में बराबर। उम्मीद है कि बहुत अच्छे ढंग से हमने आपको समझाया और ये सीख पा रहे। सब लोग कमेंट करिएगा कि सर आ, समझ में आ रहा है, सीख पा रहे यस या नो। बहुत ही बेसिक तरीके से भूमि के मूल्य में दस की वृद्धि हुई तो भूमि का मूल्य था बहत्तर हजार नौ सौ, दस की वृद्धि तो एक सौ दस बटे सौ, एन वर्ष हमने माना ऊपर में। भवन का मूल्य था एक लाख तैतीस हजार एक सौ, दस परसेंट की कमी हो रही है तो नब्बे बटे सौ, और दोनों का मूल्य कितने वर्षों के बाद बराबर होगा, इसलिए इधर भी एन और इधर भी एन और इज इक्वल टू कर दिया। अब कुछ नहीं, काट छाट हमने किया तो ये सौ से सौ देखो इधर कट रहा था, जीरो से जीरो कट रहा था, तो ये ग्यारह बटे एन यहाँ बचा, नौ बट ग्यारह टू दी पावर एन यहाँ बचा, nine to the power n इधर बचा, इसको इधर लेकर आए ग्यारह बटे नौ पर पावर एन, ये उधर बच गया तेरह हजार तीन सौ दस और इधर बच गया बहत्तर नब्बे, इसको नीचे लेकर आए, सिंगल जीरो से सिंगल जीरो काट दिया, तो ये यहाँ बच गया ग्यारह पर ग्यारह बटे नौ पर पावर एन बराबर ग्यारह, तेरह सौ इकतीस को ग्यारह का क्यू और सात सौ उनतीस को नौ का क्यू कर सकते हैं, यानी ग्यारह बटे नौ, आधार बराबर है घात बराबर किया, बस सिंपल। एक कस्बे की जनसंख्या, ये लग रहा है लास्ट क्वेश्चन है हमारे हिसाब से। एक कस्बे की जनसंख्या में प्रतिवर्ष पांच प्रतिशत की वृद्धि होती है, यदि वर्ष 2005 में इसकी जनसंख्या बिरानवे हजार छह सौ दस, तो वर्ष 2002 में, देखो जी तीन वर्ष पूर्व पूछ रहा है, 2002 यानी तीन वर्ष पूर्व की का डाटा आपसे पूछ रहा है। देखो जी वर्तमान में जनसंख्या, वर्ष 2005 यानी वर्तमान की बात करें, वर्तमान की जनसंख्या बिरानवे हजार छह सौ दस है, नहीं बिरानवे छह सौ दस, हाँ, और इसमें क्या हो रहा है पांच प्रतिशत की वृद्धि। अगर तीन वर्ष बाद बोलता तो एक सौ पांच बटे सौ, एक सौ पांच बटे सौ, एक सौ पांच बटे सौ, लेकिन आपसे पूछ रहा है 2002 यानी तीन वर्ष पहले की जनसंख्या पूछ रहा है, तो कुछ नहीं करना है, एक सौ पांच बटे सौ के जगह सौ बटे एक सौ पांच, चाहो तो आप देखो सौ बटे सॉरी सौ बटे एक सौ पांच को आप बीस बटे इक्कीस भी लिख सकते हैं, बीस पच्चीस सौ इक्कीस पच्चीस एक सौ पचहत्तर से, तो तीन वर्ष पूर्व बोल रहा है तो आप बीस बटे इक्कीस उसी को कहेंगे सौ बटे एक सौ पांच गुने बीस बटे इक्कीस और गुने बीस बटे इक्कीस, ये तीन वर्ष पूर्व की जनसंख्या। अगर इस चीज को हम सॉल्व करते हैं तो आपको शहर की जनसंख्या मिलेगी अस्सी हजार। ठीक है, ये आपका करेक्ट उत्तर है। कहाँ गया भाई, बी नंबर ऑप्शन। तो तीन वर्ष पूर्व यानी 2002 में अस्सी हजार था। आप अगर दो हजार अस्सी हजार में एक सौ पांच बटे सौ, एक सौ पांच बटे सौ, एक सौ पांच बटे सौ तीन बार करिए, आपको मिलेगा बिरानवे हजार छह सौ दस। एकदम हंड्रेड परसेंट सही जाएगा, थोड़ा भी मिस्टेक नहीं होगा, बिल्कुल डाटा सही बोल रहे हैं।
यहां तक क्लियर है? हम आगे बढ़े, समझ में आ रहा है? हर चीज बिल्कुल बारीकी से सीखिए ताकि आगे चल के दिक्कत ना हो आपके लिए। कह दीजिए सर यहां तक बिल्कुल समझ में आ रहा है, बिल्कुल आगे बढ़ा जाए। चलो अब कुछ अच्छे अच्छे सवाल भी आने वाले। देखो इस टाइप का क्वेश्चन, ये तो एकदम मक्खन है भाई रीजनिंग, ये परसेंटेज का। ए का वेतन बी के वेतन से 20% अधिक है। ए बी, ए का वेतन बी के वेतन से 20% अधिक है, तो बी हो गया 100%, तो ये हो जाएगा 120%। ठीक है, ए का वेतन बी के वेतन से 20% अधिक है, तो बी का वेतन ए के वेतन से, मैंने इस चीज को समझाया था, अगर ए का वेतन बी के वेतन से 20 रुपया अधिक है तो आप निश्चिंत होकर कह सकते हैं कि सर बी का वेतन ए के वेतन से 20 रुपया कम है। जब कह रहा है ए कह रहा है कि हम तुमसे 20 रुपया अधिक कमाते हैं, तो बी को एक्सेप्ट करके कहेगा हाँ सही बात है, हम आपसे 20 रुपया कम कमाते हैं। लेकिन पॉइंट टू बी नोटेड, अगर ए कह रहा है कि हम तुमसे 20% अधिक कमाते हैं, तो बी नहीं कह सकता है कि हाँ हम आपसे 20% कम कमाते हैं। क्यों? क्योंकि जब ए तुलना करेगा तो बी 100% होगा, 100 से तुलना में डायरेक्ट जोड़ सकते हैं, लेकिन जब बी तुलना करेगा तो 120 से करेगा, डायरेक्ट कदापि नहीं घटा सकते। तो इस चीज को सीखिए। बहुत सारे स्टूडेंट इसमें गलती करते करते क्या है कि तुरंत 20% आंसर मानते थे, जो सही चीज नहीं है, गलत है आपका। ए का वेतन बी के वेतन से 20% अधिक है, तो बी का वेतन हम कितना माने, 100, तो ए का वेतन हो गया 120। तो कह रहे हैं बी का वेतन ए के वेतन से कितना परसेंट कम है, आप हमको बताइए सिर्फ कम कितना है। कहें सर बी का वेतन ए के वेतन से 20 कम है, 20% नहीं, कदापि नहीं बोलिएगा। और यही चीज पूछे कि प्रतिशत में कितना कमी है, तो देखिए 20 कम है, अब कमी हमेशा किसमें, बड़ा वाला में। भाई कमी किसको होगा, जिसके पास बहुत सारा, गरीब आदमी तो भाई एक दो रोटी आज खाएगा, कल कमाएगा, फिर परसों कमाएगा, फिर खाएगा। लेकिन कमी ज्यादा जिनके पास बहुत सारा, वो टेंशन में भाई 10 लाख यहाँ लगा दिए, 20 लाख यहाँ लगा दिए, ये वाला पैसा इधर डूब गया। जिसके पास है ही नहीं, ठीक है, तो उसको क्या कमी होगा भाई। तो वही है कि यदि ए का वेतन बी के वेतन से 20% अधिक है, ठीक है, 20% अधिक है, तो बी का वेतन ए के वेतन से कितना प्रतिशत कम है। पहले कम तो 20 है, लेकिन प्रतिशत कमी तो कहेंगे 20 की कमी, और कमी होगा तो नीचे बड़ा वाला, अब वृद्धि होगा तो छोटा। कहेंगे सर 20 कम है 120 में और प्रतिशत का मतलब 100%, तो 20 छक 120, तीन बार में, 50 बार में।
पचास बटे तीन यानी सोलह पूर्णांक दो बटे तीन प्रतिशत की कमी। आई बात समझ में? और ये रट लीजिए, रटना क्या है, एकदम क्लियरिटी याद रखिए कि कमी हमेशा बड़ा। अगर कोई कह रहा है कि हम 30 परसेंट अधिक कमा रहे हैं तो दूसरा तुरंत नहीं कहेगा कि हम 30 परसेंट कमा सकते, कम कमा रहे हैं। लेकिन हाँ, अगर कोई कह रहा है हम तीस रुपया ज्यादा कमा रहे हैं, तब आप कह सकते हैं कि अच्छा हम तीस रुपया कम कमा। रुपया का बात अलग है, प्रतिशत का बात अलग है, तो चीजों को क्लियर रखिएगा। अगर किसी के मन में विचार चल रहा है बीस, तो हम एकदम कान खोल के कह देते हैं कि ये गलत ही नहीं, नामुमकिन है इस क्वेश्चन के लिए, इस प्रश्न का उत्तर। चलो, यदि ए का वेतन बी के वेतन से 25 परसेंट कम है, ए बी, ए का वेतन बी के वेतन से 25 परसेंट कम है, तो बी हो गया 100, तो ये 75, कोई डाउट नहीं, ये पॉसिबल है। ए का वेतन बी के वेतन से 25 परसेंट कम है, तो बी का वेतन ए के वेतन से कितना अधिक है? पहले आप बताइए कि अधिक कितना है। अधिक 25 है, लेकिन प्रतिशत में 25 नहीं, प्रतिशत अधिक बोलेंगे तो कहेंगे सर 25 अधिक है। अधिक होता है तो नीचे छोटा अलग, कमी होगा जैसा कि आप देख पा रहे, कम था तो नीचे बड़ा, लेकिन अधिक है, कहेंगे सर 25 अधिक है, तो 25 अधिक है कितने से? 75 से, क्योंकि अधिक इसके अकॉर्डिंग है और कमी इसके अकॉर्डिंग, तो 75 प्रतिशत की बात करेंगे तो 100, पच्चीस या पचहत्तर, सौ बटे तीन यानी तैतीस पूर्णांक एक बटे तीन प्रतिशत अधिक है। आई बात समझ में? कहेंगे हाँ जी सर बिल्कुल समझ में आ रहा है। बातें एकदम कॉन्सेप्ट आपका क्लियर है। गणित को मक्खन समझें, ये प्रश्न आपके लिए बहुत ही ज़्यादा शानदार जानदार है। कोई भी एग्जाम में आप एक बार बैठकर देखिए, आप जीवन भर कहेंगे कि नहीं सर आपने एक बहुत ही लाजवाब, बहुत ही शानदार कॉन्सेप्ट हमें बताया है, जो हम हर एक परीक्षा में अपनी छाप छोड़ सकते हैं। चलो भाई, अब आ गया कुछ चुनाव वाले सवाल। चुनाव वाले सवाल ऑलरेडी हम आपको बेसिक क्लास में पढ़ा चुके हैं कि कुल डाले गए मतों की संख्या, चाहे दो उम्मीदवार आ जाए या दस उम्मीदवार, सौ प्रतिशत होता है। और एक चुनाव में कम से कम दो उम्मीदवार का होना जरूरी है, वरना चुनाव चुनाव कराने की कोई जरूरत नहीं है। अगर एक उम्मीदवार रहेगा तो वो ऑटोमेटिकली जीत जाएगा, उसको हम बोलते हैं निर्दलीय, ठीक है, मतलब उसका कोई दल ही नहीं है, ठीक है, निर्दलीय या कुछ और बोला जाता है, पता नहीं मुझे उतना आइडिया नहीं है। <clears throat> कह रहे एक चुनाव में दो उम्मीदवार थे, एक उम्मीदवार, देखो उम्मीदवार दो हो या दस हो या हजार हो, कुल डाले गए मतों की संख्या सौ प्रतिशत। कह रहे एक चुनाव में दो उम्मीदवार थे, एक उम्मीदवार ने कुल डाले गए मतों का तीस प्रतिशत मत प्राप्त किया। मान लीजिए कि पहला उम्मीदवार कितना लाया, तीस परसेंट, तो एकदम सिंपल सा फंडा है कि दूसरा उम्मीदवार कितना लाया होगा, सत्तर परसेंट। कोई डाउट नहीं। कह रहे एक चुनाव में दो उम्मीदवार थे, एक उम्मीदवार ने कुल डाले गए मतों के तीस प्रतिशत मत प्राप्त किए, तो पहला तीस लाएगा तो दूसरा सत्तर लाएगा। कह रहा है वह सोलह हजार मतों से हार गया। एक बात याद रखिएगा कि हार और जीत का फैसला जो होता है वो दोनों के बीच का अंतर होता है, मतलब दोनों के बीच जितना वोट का अंतर रहेगा हार और जीत का फैसला वही हुआ। तो कह रहा है पहला तीस लाया दूसरा सत्तर लाया, तो बताइए दोनों के बीच कितने का अंतर है? कहेंगे सर जी अंतर तो हमें लग रहा है कि चालीस परसेंट का है, यानी हार और जीत का फैसला कितने परसेंट से हुआ? चालीस परसेंट से। कह रहा है कि एक चुनाव में दो उम्मीदवार थे, एक उम्मीदवार ने कुल डाले गए मतों के तीस प्रतिशत मत प्राप्त किए तथा वह सोलह हजार मतों से हार गया, तो बताइए अंतर में कितना परसेंट से हारा? कहेंगे सर चालीस परसेंट से हारा, क्योंकि ये तीस लाया और ये सत्तर लाया, इसको कितना परसेंट से हारा है? चालीस परसेंट। कहेंगे हारा, आई मीन ये सोलह हजार से हारा होगा तो ये सोलह हजार से जीता होगा, यानी कहेंगे हार और जीत का अंतर है सोलह हजार और प्रतिशत में अंतर है चालीस परसेंट। सवाल करें <clears throat> कुल डाले गए मतों की संख्या, तो आपको पता है कि कुल वोट कितना पड़ सकता है, सौ परसेंट, प्रतिशत से प्रतिशत, चालीस चक सोलह, चार सौ पर दो गो जीरो, यानी चालीस हजार वोट पड़े हैं और ये डी नंबर ऑप्शन आपका उत्तर है। आई बात समझ में? कहेंगे हाँ जी सर बिल्कुल समझ में आ रहा है। नहीं तो चीजें बिल्कुल आसान करते हुए एक नई राह पर हम चले हैं आपके लिए, ठीक है। इसको और बहुत बड़े लेवल तक पहुंचाना है इस चैप्टर को। और अभी कितना एक सौ चार क्वेश्चन हुआ है ना आपके बुक में, जो हम आपका सॉल्यूशन कर रहे हैं R S Agarwal third writer, उसमें वन फिफ्टी यानी एक सौ पचास प्रश्न है और पूरा कर देंगे सॉल्व, टेंशन मत लो। वैसे ही एक आग वो ऐसा रहेगा क्वेश्चन जो फालतू रहा तो उसको इग्नोर कर देंगे, वरना ऐसे नॉर्मली माना जाए तो सारे प्रश्न को हम डील कर देंगे। चलिए आगे बढ़े, हम आगे बढ़े, कहिए हाँ जी सर बिल्कुल बढ़ते चलिए एकदम, नहीं मांझी द माउंटेन मैन की तरह। देखो अब चुनाव से रिलेटेड दो चार प्रश्न आएंगे आपके स्क्रीन के ऊपर, स्वागत करेंगे हम उनका, ठीक है कि भाई आइए हम आपका स्वागत है और हम आपका करते हैं सॉल्यूशन। सवाल है एक चुनाव में दो उम्मीदवार थे, दो उम्मीदवार यानी कुल मतों की संख्या सौ प्रतिशत। कह रहा है कुल मतों के साठ प्रतिशत मत प्राप्त किए तथा वह चौदह, देखो जी कुल डाले गए मतों की संख्या सौ प्रतिशत और एक उम्मीदवार क्या बोल रहा है कि एक उम्मीदवार ने कुल डाले गए मतों के साठ प्रतिशत मत प्राप्त किए। ऑब्वियसली सिंपल सी बात है कि सर पहला साठ परसेंट करेगा तो दूसरा उम्मीदवार कितना लाएगा, चालीस परसेंट, यानी इन दोनों के बीच हार और जीत का अंतर जो है वो कितना परसेंट है? सर जी ट्वेंटी परसेंट। तो सवाल कह रहा है कि वह चौदह हजार मतों से चुनाव जीत गया, तो हार और जीत का अंतर बीस परसेंट है ना, ये साठ लाया ये चालीस लाया, तो कितना परसेंट से जीता? बीस परसेंट से। कहेंगे सर वोट में चौदह हजार वोटों से जीत गया, अब प्रतिशत में बीस प्रतिशत वोटों से चुनाव जीत गया, तो उम्मीदवार को कुल कितने अंक मिले? ठीक है, तो उम्मीदवार को कुल कितने अंक मिले? तो उम्मीदवार को कुल कितने अंक मिले? कुल अंक यानी सौ प्रतिशत, बीस पचे सौ, चौदह पचे सत्तर हजार वोट मिला जी। है ऑप्शन में कहीं? आ सॉरी नहीं नहीं ठीक तो है। सवाल क्या पूछ रहा है? One zero five, question number एक सौ पांच। अच्छा कह रहा है कि जीतने सॉरी तो जीतने वाले उम्मीदवार को कितने अंक मिले। प्रश्न को क्लियर नहीं लिखा है, लिखना चाहिए ना उसको कि जीतने वाले उम्मीदवार को कितने अंक, फिर हम इतना टेंशन क्यों करेंगे भाई। तो जीतने वाले उम्मीदवार को देखो साठ परसेंट अंक मिला, बहुत ही आसान है, बीस तिया साठ तीन बार में, चौदह तिया बयालीस हजार, यानी जीतने वाला उम्मीदवार फोर्टी टू थाउजेंड यानी बयालीस हजार वोट प्राप्त किया। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, एकदम गणित माने तो मक्खन। आई बात समझ में? कहेंगे हाँ जी सर बिल्कुल समझ में तो बिल्कुल आ रहा है। नहीं तो ऐसे प्रश्न अगर एग्जाम में एक बार आए तो हम बिल्कुल इसको छोड़ेंगे नहीं, मांझी द माउंटेन मैन बन के एकदम आंसर करेंगे। चलो एक और सवाल, कह रहे एक चुनाव में दो उम्मीदवार, उसमें से एक ने कुल वैध मतों के पचपन प्रतिशत मत प्राप्त किए तथा बीस प्रतिशत मत अवैध। अवैध का मतलब जिसकी कोई वैल्यू नहीं, वोट पड़ा लेकिन वैल्यू नहीं पड़ा। तो मान लीजिए कि कुल डाले गए, कुल डाले गए, ठीक है, अगर बात करें कि थोड़ा इसको मैं छोटा कर लूं, हाँ किताब तो वैसे वैसे आपके कोर्स के अंदर ये पीपीटी डाल दिया जाएगा चैप्टर खत्म होने के बाद। एक चुनाव में दो उम्मीदवार में से एक ने कुल वैध मतों के पचपन प्रतिशत मत पर बीस प्रतिशत मत अवैध घोषित कर दिए। मान लीजिए कि कुल डाले गए वोटों की संख्या सौ प्रतिशत। अब इस सौ प्रतिशत में वैध और अवैध की बात करें, वैध और अवैध की बात करें तो वैध कितना परसेंट?
अस्सी परसेंट। क्यों? क्योंकि बीस प्रतिशत मत जो है वो अवैध। हार जीत का फैसला वैध करता है, अवैध नहीं। अब कह रहा है कि जीतने दो उम्मीदवार में से एक उम्मीदवार ने वैध मतों का पचपन परसेंट, वैध मतों में पचपन बोलता तो अस्सी में पचपन घटा देते, बाकी बचा पच्चीस दूसरा लाता। लेकिन कह रहे हैं वैध मतों का पचपन परसेंट, यानी जीतने वाला वैध मतों का पचपन परसेंट लाएगा तो हारने वाला वैध मतों का पैंतालीस परसेंट। कहेंगे सर वैध मत तो अस्सी परसेंट है, तो वैध मतों में नहीं, वैध मतों का, यानी पचपन का पैंतालीस परसेंट, अस्सी का पैंतालीस, पचपन परसेंट ये और अस्सी का पैंतालीस परसेंट ये, ठीक है, आई बात समझ में। तो ये भाई जीतने वाला उम्मीदवार होगा तो ऑब्वियसली जब पचपन परसेंट जीतने वाला लाया तो हारने वाला इतना लाएगा। कहेंगे ये ये तो कोई काम का नहीं है, तो अवैध हो गया, इसको कोई वैल्यू नहीं। तो कह रहे हैं कि वैध मतों के सॉरी हाँ, एक वैध मतों के पचपन प्रतिशत मत प्राप्त किए तथा बीस मत, बीस प्रतिशत मत अवैध घोषित कर दिए गए। यदि कुल मतों की संख्या पचहत्तर सौ थी तो दूसरे उम्मीदवार ने कितने वैध मत प्राप्त किए? देखो जी, पहले दूसरा उम्मीदवार का पूछ रहा है कि दूसरे उम्मीदवार ने वैध मतों के कितने पर कितने मत प्राप्त किए। तो पहले आप देखिए कि कुल वोट कितना था। सर पचहत्तर सौ वोट था, पचहत्तर सौ का वैध कितना था? कहेंगे सर वैध वोट था अस्सी परसेंट, तो हम निकालेंगे पचहत्तर का अस्सी परसेंट यानी अस्सी बटे सौ। फिर से गुना दीजिए। अब कह रहे हैं पहला उम्मीदवार की दूसरा उम्मीदवार, अगर पहला उम्मीदवार बोलता तो इसका पचपन परसेंट, क्योंकि जीतने वाला उम्मीदवार जो है वो वैध मतों का अस्सी परसेंट, तो पचहत्तर सौ का अस्सी परसेंट वैध मत हुआ और इसका पचपन परसेंट जीतने वाला। लेकिन कह रहा है क्या दूसरे उम्मीदवार ने कितना, तो भाई दूसरा उम्मीदवार यानी हारने वाला का पूछ रहा है, तो वैध मतों का पैंतालीस परसेंट आया यानी पैंतालीस बटे सौ। ये रियल कैलकुलेशन है और ये बेस्ट तरीका है आपका। डबल जीरो से डबल जीरो, पच्चीस तिया पचहत्तर, पच्चीस चक सौ, बीस चक अस्सी, पंद्रह तिया पैंतालीस, पंद्रह दूनी तीस पर तीन सौ। नहीं नहीं, कहीं ना कहीं मिस्टेक होगा, मैं एक बार फिर से करता हूँ, जस्ट अ सेकंड। ठीक है, डबल जीरो से डबल जीरो, बीस चक अस्सी, बीस पच्चीस सौ, पंद्रह पचे पचहत्तर, ठीक है, और पंद्रह चक साठ, साठ गुने पैंतालीस करिए, ठीक है, तो पैंतालीस गुने दो नब्बे, नब्बे तीन सत्ताईस सौ वोट। देखो भाई हारने वाला जो दूसरा उम्मीदवार था, ये जो दूसरा उम्मीदवार था ये सत्ताईस सौ वोट लाया, जो पहले नंबर ऑप्शन में आपका उत्तर है। यहां तक समझ में आ रहा है?
देखो धीरे धीरे प्रश्न का लेवल बढ़ रहा है, तो क्वेश्चन भी लंबा जाएगा ना थोड़ा बहुत, तो आपको सीखना पड़ेगा, वो भी समझना पड़ेगा, वो भी अच्छे से, ठीक है। अभी उम्मीद हम करेंगे कि आज हम 110 तक चले, उसके बाद आगे बचेगा 40 क्वेश्चन, जिसमें दो सेशन और दो क्लास और आपको कम से कम से कम उन दो क्लास में आपको पूरा कंप्लीट कर देंगे परसेंटेज को, ठीक है। देखो सवाल है, एक चुनाव में दो उम्मीदवार थे, एक ने इस चुनाव में आठ प्रतिशत मतदाताओं ने अपने मत का प्रयोग नहीं किया। तो देखिए कुल डाले गए वोटों की संख्या सौ, अब इसमें से 92 परसेंट का उपयोग हुआ होगा, आठ परसेंट वोट का कोई उपयोग नहीं, ठीक है, ये यूजलेस हो गया भाई, कोई काम का नहीं। जीतने वाले उम्मीदवार ने उम्मीदवार ने कुल मतों का अड़तालीस, ये वैध मत हो गया भाई, ये क्या हो गया, जिसका यूज हुआ वो वैध मत और जिसका यूज नहीं हुआ वो अवैध मत। तो जीतने वाला उम्मीदवार जो कह रहा है, कह रहे जीतने वाला उम्मीदवार कुल मतों का, यहां देखिए कुल मतों का, वैध मतों का नहीं कह रहा है। अगर वैध मतों का अड़तालीस परसेंट करता है, जैसे अस्सी था तो अस्सी का पचपन परसेंट निकाले, कह रहे कुल मतों का, तो कुल मतों की संख्या भाई, कुल वोटों की संख्या सौ, और इसमें से बिरानवे परसेंट वैध था, तो कह रहा है कि जीतने वाला उम्मीदवार जो था ना, अगर बोलता वैध मतों का अड़तालीस परसेंट तो हम ऐसे निकालते बिरानवे का अड़तालीस परसेंट, लेकिन ना ये बिल्कुल नहीं कह रहा है। ये कह कहाँ रहा है, कह रहा है जीतने वाला उम्मीदवार, ये देखिए ये वाला लाइन, कुल मतों का अड़तालीस, तो कुल मत कितना था सौ, सौ का अड़तालीस परसेंट निकालिएगा तो जीतने वाला लाएगा कितना, सौ का अड़तालीस परसेंट अड़तालीस परसेंट ही होगा। तो हारने वाला कहेंगे सर वैध बिरानवे पड़ा, अब बिरानवे में तो पहला जो जीता वो अड़तालीस ले आए, तो बिरानवे में अड़तालीस घटा के देखिए बारह में से आठ गया चार, यानी हारने वाला लाएगा चौवालीस परसेंट। ये चीजें आपके लिए आसान होगी, बस ठीक से समझिए। कह रहे हैं जीतने वाला उम्मीदवार कुल मतों का अड़तालीस, अगर वैध मतों का अड़तालीस बोलता तो बिरानवे का हम अड़तालीस परसेंट निकालते, लेकिन वैध का कहाँ रहा है, कह रहे कुल मतों का अड़तालीस परसेंट, तो कुल मत सौ था, सौ का अड़तालीस परसेंट अड़तालीस, तो जितना वोट पड़ा उसमें से जीता वाला को घटा दीजिए, बिरानवे में अड़तालीस घटाएंगे तो हारने वाला लाया चौवालीस परसेंट। कह रहे अड़तालीस प्रतिशत मत प्राप्त करके दूसरे उम्मीदवार को ग्यारह सौ मतों से हराया। बताइए जीतने वाला हारने वालों को कितने मतों से हराया? कहेंगे सर जीतने वाला अड़तालीस लाया, हारने वाला चौवालीस लाया है, तो इन दोनों के बीच हार और जीत का अंतर जो है वो चार परसेंट का है। संख्या में कहेंगे सर ग्यारह सौ मतों से हराया, ठीक है, संख्या में कहेंगे सर ग्यारह सौ मतों से हराया, प्रतिशत में चार प्रतिशत से हराया, ठीक है। आ, तो सवाल कह रहे हैं चुनाव में कुल कितने मतदाता थे, ये नहीं पर कह रहे वैध और अवैध, कुल मतदाताओं की संख्या पूछ रहा है, तो टोटल वोटर्स तो सौ होगा, अगर वैध बोलता तो बिरानवे करते गुना।
पच्चीस गुने ग्यारह, दो सौ पचहत्तर पर डबल जीरो। सर जी इतने वोटर्स थे दो लाख सत्ताईस हजार पाँच सौ। ओके, कितने वोटर्स थे? सत्ताईस हजार पाँच सौ। आई बात समझ में? कहेंगे हाँ जी सर बिल्कुल समझ में आ रहा है। ठीक है, तो अभी हम लोगों ने कितने क्वेश्चन सॉल्व कर दिया? 107, कम से कम 1010 तो बिल्कुल करेंगे आज, 100 हर हाल में बिल्कुल करेंगे। ठीक है, यहाँ तक सबको आ रहा है मजा? नहीं लग रहा है कि हमने एक बहुत ही स्पेशल क्लास शुरू किया है और बिल्कुल खुद भी पार्टिसिपेट तो हो ही चुके हैं आप लोग, आपके साथ आपके जितने भी सर्कल में हैं जिनको एक लक्ष्य प्राप्त करना है, जिनको जीवन में कुछ करना है, उनको बिल्कुल इसके बारे में बताइएगा ताकि आपके साथ साथ वो लोग भी इस स्पेशल महामैराथन क्लास को ज्वाइन कर सकें। ठीक है, हमारे साथ हमारे एप्लीकेशन के ऊपर आकर अपने हुनर को पहचाने कि भाई हम कितना कुछ कर रहे हैं। देखो ये थोड़ा सा कंफ्यूज करेगा ये क्वेश्चन। ठीक है, हम्म, ऐसा करते हैं 108 नंबर क्वेश्चन को होल्ड पे रखते हैं। ऐसा नहीं कि नहीं बनेगा, हम इसको होल्ड पे रखते हैं नेक्स्ट क्लास के लिए, इसका एक शॉर्ट मेथड देंगे। अभी काफ़ी लंबा क्लास हो चुका है ना, थोड़ी थकावट आ चुकी है, तो इस पे वो एनर्जी निकलेगा नहीं हमारा, क्योंकि लंबा जाएगा ये, थोड़ा सा इसको छोटा करके थोड़ा लंबा बनाना पड़ेगा, इसलिए इसको होल्ड पे रखते हैं। बताएंगे अगले सेशन में, टेंशन की बात नहीं है। चलो ये भी वैसा ही है, लेकिन चलो कोई बात नहीं, हम इसको ट्राई करते हैं। ये भी हार्ड वाला ही लेवल है, लेकिन चलो जब सबको होल्ड पे रख देंगे तो फिर बनाएंगे कैसे। कह रहे एक चुनाव में दो उम्मीदवार थे, इसमें मतदाता सूची में से दस, देखो दो उम्मीदवार था, कुल डाले गए मतों की संख्या सौ, कुल डाले गए वोटों की संख्या सौ। अब कह रहे हैं इसमें से मतदाता सूची में दस प्रतिशत मतदाताओं ने अपने मताधिकार का प्रयोग नहीं किया। सौ में कितने लोगों ने प्रयोग किया? कह रहे सर दस परसेंट ने नहीं किया, तो प्रयोग किया कितने लोगों ने? नब्बे प्रतिशत लोगों ने। दस प्रतिशत मतदाताओं ने अपने मताधिकार का प्रयोग नहीं किया तथा कुल डाले गए मतों में दस प्रतिशत अवैध घोषित कर दिया गया। तो भाई वैध कितना घोषित किया गया? तो कुल डाले गए मत तो नब्बे था, और नब्बे का दस परसेंट अवैध हुआ, यानी नब्बे का नब्बे परसेंट अवैध होगा, यानी नब्बे बटे सौ, यानी डबल जीरो से डबल जीरो, यानी इक्यासी परसेंट वोट जो है वो वैध हुआ। पहले यहां तक सीखिए फिर आगे बढ़ेंगे। कह रहे एक चुनाव में दो उम्मीदवार थे, चलो अच्छी बात है, दो उम्मीदवार यानी टोटल हंड्रेड परसेंट वोट। इस मतदाता सूची में दस प्रतिशत मतदाताओं ने मत का प्रयोग नहीं किया, तो सौ परसेंट मतदाता सूची में लोग थे, दस परसेंट वोट नहीं दिए तो नब्बे परसेंट देंगे। अब जो वोट पड़ा, कह रहे कि कुल डाले गए मतों का दस परसेंट अवैध हो गया, तो पड़ा कितना? नब्बे परसेंट, और नब्बे का दस परसेंट अवैध होने का मतलब वैध कितना? नब्बे का नब्बे परसेंट, यानी इक्यासी परसेंट वोट जो है भाई वो वैध हो गया, मतलब जिसका एक वैल्यू निकला। अब कह रहा है।
सफल उम्मीदवार कुल वैध मतों का चौवन प्रतिशत मत प्राप्त करके 1620 मतों से जीत गया। देखिए कुल डाले गए वैध मतों की संख्या अगर बात करें, ठीक है, तो वैध मतों की संख्या की अगर बात करें तो वैध मत आया इक्यासी परसेंट, इक्यासी परसेंट तो आया, लेकिन अपने आप में ये कितने परसेंट के बराबर है, सौ परसेंट के बराबर है। कह रहा है सफल उम्मीदवार कुल वैध मतों का चौवन परसेंट, तो देखो जी ये इसका चौवन परसेंट लाया होगा तो सिंपल सी बात है कि ये कितना लाया होगा, ये छियालीस परसेंट लाया होगा, यस या नो, क्योंकि इसमें चौवन है, इसका चौवन, इक्यासी का चौवन परसेंट और ये इक्यासी का चौवन, क्योंकि जुटकर सौ होना चाहिए। तो सफल उम्मीदवार जो है वो कुल वैध मतों का चौवन परसेंट मत प्राप्त करके 1620 मतों से जीत गया। तो मतदाता सूची में कुल कितने मतदाता, देखो जी जीता कितने वोट से, कहेंगे सर जीता 1620 वोट से, और ये लाया चौवन परसेंट और ये लाया छियालीस, तो इन दोनों के बीच कितने परसेंट का अंतर, आठ परसेंट का। लेकिन किसका आठ परसेंट, वैध मतों का आठ परसेंट। तो ये जो 1620 है वो वैध मत यानी इक्यासी का आठ परसेंट। डायरेक्ट आठ परसेंट लिखिएगा तो गड़बड़ हो जाएगा, क्योंकि वैध मत सौ नहीं है, वैध मत इक्यासी परसेंट ही है। ये जीतने वाला उम्मीदवार जो लाया, देखो ध्यान से, हम एकदम बारीकी से, जीतने वाला उम्मीदवार जो लाया वो वैध मतों का चौवन परसेंट, तो भाई हारने वाला उम्मीदवार कितना लाया होगा, हारने वाला उम्मीदवार लाएगा वैध मतों का छियालीस परसेंट। तो इन दोनों के बीच कितना का अंतर, आठ परसेंट, लेकिन किसका, वैध मतों का। तो भाई हार जीत का अंतर वोट में 1620 वोट का और संख्या में वैध मतों का आठ परसेंट, क्योंकि ये चौवन और ये छियालीस, अंतर आठ परसेंट, तो वैध मतों का आठ परसेंट। सवाल क्या पूछ रहे हैं मतदाता सूची में कुल वोटों की संख्या, कुल मतदाताओं की संख्या, तो टोटल कितना मतदाता था, सौ परसेंट। कोई वैध अवैध का बात नहीं चल रहा है भाई। तो ये देखो सिंपल सी बात है कि ये प्रतिशत हटाएंगे, ठीक है, सॉरी ये प्रतिशत हटाएंगे तो बटा में हो जाएगा भाई सौ, और ये बटा में जब सौ हुआ तो ये ऊपर चल जाएगा, ये अच्छा बीस बार में कट जाएगा ना, और चार दूनी आठ और ये पच्चीस चक सौ, दो दहे के बीस, ठीक है, तो आपका ये ऊपर चल जाएगा ढाई सौ और उधर गुने सौ था ना, प्रतिशत तो ये हट ही गया क्योंकि तो ढाई सौ गुने सौ करिएगा तो भाई पच्चीस हजार। कर लीजिएगा कैलकुलेशन अगर किसी को दिक्कत हो तो इसको एक बार फिर से रिवाइज कर लीजिएगा, इसका कैलकुलेशन, इस वाले एरिया का कैलकुलेशन फिर से कर लीजिएगा, आपका उत्तर वही आएगा जो हमने आपको बता के दिया है, ठीक है। पच्चीस हजार और ये आपके 109 का पहला नंबर उत्तर होगा जी। किताब भी उलट के एक बार देख लीजिए, हमारा तरीका और जो बुक में दिया हुआ है दोनों में बहुत अंतर रहेगा और हम बिल्कुल बारीकी से बता रहे हैं आपको, ठीक है। किताबी भाषा में I think मेरे हिसाब से एक्स वगैरह का यूज होगा, maybe I am not sure, ठीक है, लेकिन एक्स का ही यूज होगा बिल्कुल, <clears throat> क्योंकि ज़्यादातर किताबों में एक्स के प्रयोग से ही बनाया जाता है, लेकिन हम 100% लेकर चलते हैं। आई बात समझ में? एकदम क्लियर है कॉन्सेप्ट? कहिए हाँ सर बिल्कुल, एक एक चीज अच्छे ढंग से समझ में आ रहा है, आगे चल के कहीं कोई परेशानी नहीं होगी। चलिए आज के सेशन का एक प्यारा सा सवाल, चलिए ट्राई करके देखते हैं, बड़ा बेहतरीन सवाल है। एक चुनाव में 30% मतदाताओं ने ए को मत दिया, शेष का 60% मतदाताओं ने बी को मत दिया, शेष मतदाताओं ने अपने मताधिकार का प्रयोग नहीं किया। यदि चार मतों को, यदि चार नहीं होना चाहिए, कुछ और होना चाहिए, एक सेकंड रुकिएगा मुझे देखने दीजिए। क्वेश्चन ए होना चाहिए वहां पे, क्वेश्चन नंबर 110। हाँ, यदि ए को मत देने वाला तथा अपने मतों का प्रयोग न करने वालों की संख्या का अंतर, यहाँ चार नहीं होगा भाई, यहाँ होगा ए। क्या होगा? ए होगा, यहाँ पर हम लिख दिए ए। कह रहे एक चुनाव में तीस, देखो तीन ही, दो ही लोग हैं ना, ए और बी। कह रहे एक चुनाव में तीस प्रतिशत मतदाताओं ने ए को मत दिया, ए को देने वाले तीस प्रतिशत। फिर कह रहे हैं शेष का साठ परसेंट, तो शेष बचा कितना, तीस तो पड़ ही गया, तो शेष बचा सत्तर, सत्तर का साठ परसेंट यानी सत्तर गुने साठ बटे सौ, डबल जीरो से डबल जीरो, छह सत्ते बयालीस प्रतिशत मतदाताओं ने बी को प्रयोग दिया। कह रहे हैं, हाँ, फिर कह रहे हैं शेष मतदाताओं ने अपने मत का प्रयोग नहीं किया। कितने लोग ने मत नहीं दिया, नहीं दिया या नहीं किया प्रयोग कितने लोगों ने, तो कुल मतदाताओं की संख्या सौ होता है, तो बयालीस तीस हो गया बहत्तर, यानी अट्ठाईस प्रतिशत मतदाताओं ने अपने मत का प्रयोग नहीं किया। सिंपल सी बात है क्योंकि टोटल सौ होना चाहिए। कह रहे हैं कि यदि एक को मत देने वाले, ए को मत देने वाले तीस परसेंट है भाई, यदि ए को मत देने वाले तथा अपने मत का प्रयोग ना करने वाले, अपने मत का प्रयोग ना करने वाले दो परसेंट, इन दोनों की संख्या का अंतर बारह सौ है। तो ए को मत देने वाले तीस परसेंट और मत का प्रयोग ना करने वाले अट्ठाईस परसेंट, तो इन दोनों के बीच रेशियो प्रतिशत में कितने का अंतर है? कहेंगे सर इन दोनों के बीच प्रतिशत में दो प्रतिशत का अंतर है और संख्या में कितने का अंतर है? कहेंगे सर बारह सौ का अंतर है, प्रतिशत में दो प्रतिशत का अंतर है। तो कितने मतदाताओं ने इस चुनाव में मत डालने का अधिकार था? तो टोटल कितना परसेंट आदमी को मत डालने का अधिकार होता है? सौ परसेंट आदमी। तो ये छह सौ बार में कटेगा, छह सौ पे दो गो जीरो और बैठा दीजिए, यानी कुल साठ हजार मतदाताएं थे। ये सी नंबर आपका ऑप्शन हो। उम्मीद है कि एक सौ दस तक में एक क्वेश्चन हमने होल्ड रखा है उसको।
आप बिल्कुल बारीकी से चीज़ों को समझ चुके हैं और अगली क्लास हमारी बहुत जल्द हमारी मुलाकात होगी। Okay, bye bye.